आपका शियाटिक नर्व पेन या sciatica pain कितना भी पुराना है, सीवियर है, डॉक्टर ने आपको सर्जरी एडवाइस करी है, कुछ भी करते हैं आप या कोई भी मेडिसिन्स आप ले रहे हैं उससे आराम आपको नहीं मिल रहा है एंड ये पेन आपकी डे टू डे लाइफ को अफेक्ट कर रहा है, तो आप ये तीन homeopathic medicines लेना स्टार्ट करो, आपको 100% गारंटीड आराम मिलेगा आपके शियाटिक नर्व पेन में। Hello everyone, this is Dr. Arwa Bohra. Welcome or welcome back to my YouTube channel. I hope you guys are doing well and all are happy and safe. आज की इस वीडियो में मैं आपको sciatica के लिए या शियाटिक नर्व पेन के लिए बहुत इफेक्टिव कंप्लीट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताऊंगी। इस ट्रीटमेंट को या इन मेडिसिन्स को फॉलो करके आपको आपके शियाटिक नर्व पेन में तुरंत आराम मिलेगा, प्लस ये sciatica को ठीक करने में भी मदद करती हैं। सो अगर आप सफ़र करते हैं इस नर्व पेन से और ये आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आपको ट्रबल कर रहा है तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देख सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स अगर मुझसे पहली बार मिल रहे हैं या मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मैं इसी तरह health, skin care and hair care पे वीडियोस लेकर अपने चैनल पे आती रहती हूँ, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Also don't forget to hit that bell icon ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स भी मिलती रहें। तो बिना देर किए आज की इस वीडियो को भी अब हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, as we all know, sciatica refers to a pain जो शियाटिक नर्व के पैथवे में होता है। शियाटिक नर्व हमारी बॉडी में नर्व होती है जो कमर के निचले हिस्से में दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है और पूरा नीचे पैरों तक रन करती है। टिपिकली sciatica की जो पेशेंट होते हैं या sciatica की जो कंप्लेन होती है वो वन साइडेड देखने हमको मिलती है। sciatica या शियाटिक पेन कब होता है? जब डिस्क हर्निएशन की वजह से या फिर bone spur on the spine या फिर स्पाइनल स्टेनोसिस की वजह से किसी भी कारण से शियाटिक नर्व दबती है, वहाँ पे इन्फ्लेमेशन होता है, दर्द होता है एंड नमनेस होती है, यानी कि सुनपन होता है। इस कंडीशन को हम sciatica बोलते हैं। इसका जो पेन होता है वो पेशेंट टू पेशेंट वराई करता है। पेन बहुत ज़्यादा डल हो सकता है जो पूरा टाइम बना रहे, पेन माइल्ड हो सकता है। Then third is कि इसका पेन जो है वो बिल्कुल शार्प पेन हो सकता है, इलेक्ट्रिक शॉक लाइक। खांसते वक्त, छींकते वक्त या प्रोलॉन्ग सिटिंग से, मतलब बहुत देर तक बैठे रहने से जो शियाटिक नर्व पेन है वो एग्रावेट हो सकता है, यानी कि बढ़ सकता है। सो ये कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन हो गई sciatica के बारे में। अब बात करते हैं homeopathic medicine के बारे में कि कौन कौन सी homeopathic medicine बेस्ट हैं और इसमें रिलीफ प्रोवाइड करती हैं। So the very first homeopathic medicine is colocynth. Colocynth sciatica के केसेस में फर्स्ट रेमेडी ऑफ चॉइस है। बहुत इफेक्टिव homeopathic medicine है। डल पेन है, शार्प पेन है इलेक्ट्रिक शॉक लाइक पेन है जो नीचे आपका लेग्स तक ट्रेवल कर रहा है, इस तरीके के पेन में ये रिलीफ प्रोवाइड करती है। कोलोसिन 200 पोटेंसी में मैं प्रिस्क्राइब करती हूँ अपने पेशेंट को, तो 200 पोटेंसी में आप ले सकते हो। कोलोसिन 200 2 गोली दिन में 3 बार, या फिर आपने डाइल्यूशन परचेज किया है तो डायरेक्टली 2 ड्रॉप्स ऑन टंग दिन में 3 बार आप इसे ले सकते हो। The second really very effective homeopathic medicine for sciatica is Gnaphalium. इसकी पिक्चर मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, आप देख लीजिए। नोफेलियम आपने कोलोसिन के साथ शियाटिक नर्व पेन में लेना ही है, चाहे आपको लेफ्ट साइडेड sciatica है, चाहे आपको राइट साइडेड sciatica है, एक्यूट है, क्रॉनिक है, आपने नोफेलियम ज़रूर लेना है। ये एक नर्व पेन के बहुत बड़े सिम्टम को कवर करती है, वो है नमनेस यानी कि सुनपन। जैसे ही आप नोफेलियम लेना स्टार्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको आपके सुनपन में बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलने लग गया है। तो नोफेलियम जो है ये आप 200 पोटेंसी में या 1 ml potency में ले सकते हैं, 2 गोली दिन में 3 बार या 2 drops on tongue thrice in a day. Now third very effective homeopathic medicine is Dr. Reckeweg की sciatica drops, which is R71 drops, जो सीरीज ड्रॉप्स आती हैं। इसमें 71 नंबर का जो ड्रॉप्स है वो फॉर्मुलेटेड है शियाटिक नर्व पेन के लिए। बहुत बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स इससे मिलते हैं। मैं 100% केसेस में, मतलब ऐसा कोई sciatica का केस नहीं है जिसमें मैं R71 नहीं देती हूँ। As a supportive medicine along with symptomatic medicine मैं ये ज़रूर प्रिस्क्राइब करती हूँ और कोई एक भी पेशेंट ऐसा नहीं है जिसमें मुझे अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिले हों या डिसअपॉइंटमेंट हुई हो। इसका कॉम्पोजिशन बहुत अमेजिंग है, बहुत ही इफेक्टिव, स्पेशली नर्व पे काम करने वाली homeopathic medicine हैं इसके अंदर। ये इन्फ्लामेशन को कम करती है, पेन में रिलीफ प्रोवाइड करती है, नमनेस को कम करती है, आपका जो प्रेशर है, जो इलेक्ट्रिक शॉक लाइक जो फीलिंग होती है उसको कम करने में ये मदद करती है। इस पर मैंने अलग से वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, मैं उसे लिंक कर दूंगी, आप डिटेल्स के लिए उसे देख लीजिए। इसको आप लेंगे कैसे? सो इसको जब आप लेना स्टार्ट करेंगे R71 drops को, तो 15 to 20 drops आप लीजिए in 1/4 cup of water दिन में 3 बारी। फिर उसके बाद जैसे ही आपके सिम्टम्स रिड्यूस होने लग जाएं या आराम मिलने लगे तो आप इसके डोज को भी रिड्यूस कर सकते हैं। फिर आप 10 to 15 drops लीजिए दिन में 3 बार, फिर 10 to 15 drops दिन में 2 बार, फिर 5 to 10 drops दिन में 2 बार, ऐसे करके आप इसे कंटिन्यू लीजिए फॉर 3 to 6 months. तो दोस्तों ये 3 मेडिसिन्स जो हैं इसे आप बेसिक ट्रीटमेंट भी कह सकते हो sciatica के लिए। एंड sciatica नर्व पेन में जितने भी सिम्टम्स होते हैं उन सबको ये मेडिसिन कवर करती हैं। तो अगर आपने अपने sciatica के लिए कोई ट्रीटमेंट स्टार्ट नहीं किया है एंड आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इस मेडिसिन के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। तीनों ही मेडिसिन बहुत इफेक्टिव हैं, इसे कोई भी ले सकता है, इसके कोई नोन साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। जो सिम्टम्स मैंने मेंशन किए मेडिसिन के साथ उसमें से आपको कोई सिम्टम मैच नहीं हो रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपकी जो कंप्लेन है वो थोड़ी डिफरेंट है या अलग है, तो आप अपने नियर बाई होम्योपैथिक फिजिशियन से ज़रूर कंसल्ट करिए या फिर आप हमसे ही कंसल्टेशन ले सकते हैं। उसकी डिटेल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है, कॉल मत करिएगा, कॉपरेट करिएगा, व्हाट्सएप के थ्रू अपनी अपॉइंटमेंट बुक करिए। इस वीडियो में बताई हुई मेडिसिन के रिगार्डिंग अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगी। So guys, that's it for today's video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, stay safe, take care of yourself and your families. Love you all, bye.